So Realme band में म्यूजिक फीचर कैसे ऑन करें, कंट्रोल म्यूजिक फीचर। हेलो दोस्तों, मैं संजय सर आपका बहुत स्वागत करता हूँ। वीडियो की स्टार्टिंग में जैसे कि मैंने आपसे पूछा कि अगर आप Realme band के यूजर हो तो एक फीचर जो बहुत ही ज़्यादा डिमांडेड था, सभी लोग बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे थे इसकी, music control feature, इसमें कैसे इनेबल करें, अगर आप जानना चाहते हो तो एंड तक वीडियो देखना। बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं music control feature और साथ ही साथ stop watch दोनों के बारे में बताने वाला हूं। सो इस वीडियो को मिस मत करना। और हाँ, अगर मेरी मेहनत आपको अच्छी लगे, वैसे मेरी मेहनत नहीं, इस वीडियो को बनाने में मेरे और मेरे भाई की मेहनत लगी है, सो हम दोनों की मेहनत अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके काम की वीडियोस बनाना मेरा क्या है, फर्ज है। ठीक है, सो चलते हैं वीडियो पे। सो यहाँ पर दो फीचर हमको देखने को मिलेंगे जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे इनेबल कर सकते हो। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको एक अपडेट आई होगी आपके Realme link app में। बेसिकली इस अपडेट में आपको कोई एक्स्ट्रा मतलब वॉच फेसेस वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। ये दो नए फीचर आ चुके हैं इसमें, बेसिकली music control feature और साथ ही साथ stop watch feature. लेकिन इसे इनेबल करना थोड़ा सा कस्टमाइज करना पड़ेगा आपको, सो वो आप वीडियो में जरूर देखते रहना। और साथ ही साथ ये जो अपडेट है इसका नाम है 8.0 update. सो पहले अगर आपके अब तक मोबाइल पर नहीं आई यानी Realme link app में नहीं आई है, तो सबसे पहले एक काम करो, प्ले स्टोर पे जाओ और अपना Realme link app पहले वहां से अपडेट कर लो, और उसके बाद जब आप वो अपडेट कर लोगे तब वहां पर आपको ये अपडेट देखने को मिलेगी और तब आप जाकर इसके फीचर्स यूज कर पाओगे। सो कैसे ये काम कर रहे हैं फीचर्स आप देख सकते हो इस आगे की वीडियो में। सो ये दोस्तों, आपको पहले तो अपने इस बैंड में जाना है होम स्क्रीन पे, जैसे कि आप देख सकते हो मैं अभी हूँ। और जैसे ही आपके ये फीचर आ जाएगा आपके बैंड में अपडेट करने के बाद, सो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये देखिए stop watch एक नया फीचर देखने को मिलेगा। इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर देते हैं most wanted feature music control की। सो music control पे जाना है और आपको देर तक ऐसे टैप करना है। देखो इसका मेन्यू कुछ इस तरह से है और यहाँ पे टॉप पे आपको दिख जाएगा यहाँ पर पॉज एंड प्ले बटन, यहाँ पर आपका प्रीवियस सॉन्ग, यहाँ पर आपका नेक्स्ट सॉन्ग। और अगर इस फीचर को कैंसिल करना चाहते हो तो यहाँ पर आकर आपको देर तक टैप करना है। सो बहुत ही ईजी कंट्रोल्स हैं, आपको मैं पॉज एंड प्ले करके दिखा देता हूँ। सो अभी देख सकते हो यूट्यूब पर NCS मैंने ऑन कर रखा है यहाँ पर। सो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर देर तक टैप किया और यहाँ पर देखिए प्ले हो चुका है NCS पे सॉन्ग। अगर मुझे नेक्स्ट पे करना है प्ले या प्रीवियस करना है मान लीजिए, तो प्रीवियस पे आके मुझे देर तक यहाँ पर टैप करना होगा और ये देखिए प्रीवियस आ गया। अगर नेक्स्ट करना है तो बस देर तक इस पर टैप करना होगा, नेक्स्ट हो गया। और फीचर कैंसिल करना है तो कैंसिल, ठीक है। सो अब यहाँ पे कंट्रोल अब मुझे यहाँ से करना ही होगा। सो देख लिया ना कितना इजी है यहाँ पर। और दूसरा जो फीचर इसमें ऐड ऑन किया है आज Realme ने, वो है इसका stop watch, जो कि पहले हमें स्मार्ट बैंड में देखने को नहीं मिलता था। सो ये देखिए कुछ इस तरह से स्मार्ट वॉच का आप stop watch है वो इस तरह से यूज़ कर पाओगे। तो देर तक टैप करने पे ये स्टार्ट हो जाएगा। पॉज करना है अगर तो सिर्फ एक बार टैप करना होगा, तो देख लीजिए यहाँ पॉज हो गया। रिज्यूम करना है दोबारा एक बार टैप करिए, यहाँ पे stop watch start फिर से हो जाएगी। और अगर इस फीचर को भी कैंसिल करना है तो सो इजी, उसी तरह से देर तक टैप करना होगा इसे। सो यहाँ पर ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अब अगर आप देखोगे तो सिर्फ ये दोनों ऐड करने के बाद जो फाइंड my phone feature और वेदर फीचर था वो हमें शो नहीं हो रहा है। सो इन दोनों फीचर को कैसे इनेबल करना है और कैसे कस्टमाइज, देखिए कि आपको Realme link app में जाना है जहाँ से आपका बैंड कनेक्ट होता है, और इसकी सेटिंग पे जाना है आपको। सेटिंग पे जाने के बाद जैसे ही आप अपडेट कर लोगे अपने इस ऐप को, तो यहाँ पर देख सकते हो आप 8.0 update आ चुकी है मेरे में। और यहाँ पर कस्टम फंक्शंस ये नया फीचर ऐड हो गया है। सो यहाँ पर आप कोई दो फीचर्स ऐड कर सकते हो। तो मैंने आप देख सकते हो वेदर का ऑफ कर रखा है और फाइंड my phone का फीचर भी ऑन ऑफ कर रखा है, तब जाकर मैं ये दोनों इस्तेमाल कर पा रहा था। सो अगर आप कस्टमाइज़ करना चाहते हो, मान लीजिए मुझे स्टॉप वॉच नहीं पता, मतलब ज़्यादा यूज़ करनी, मुझे फाइंड फ़ोन फीचर यूज़ करना है तो मैं इसे ऑन कर लेता हूँ, या फिर वेदर का ऑन करना है तो वेदर का ऑन कर लेता हूँ। बस हमेशा बस याद रखिए कि सिर्फ दो ही फीचर यहाँ पर ऑन कर पाओगे आप। सो यहाँ परमिशन मांग रहा है वेदर की। सो दो ही फीचर आप ऑन कर सकते हो, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना।
दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको काम की लगी होगी और आपके अच्छी लगी होगी। अगर आपको काम की और अच्छी लगी हो और हम लोग का हार्डवर्क पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलना, जो कि हमें मोटिवेट करेगा आगे इसी तरह के आप काम की वीडियोस बनाने के लिए। और अगर इस चैनल पे अगर आप नए आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे थे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल, क्योंकि आपके काम की वीडियोस हम लोग बनाते रहते हैं। Facebook, Twitter, Instagram अगर आप यहाँ पर हो तो मैं हमेशा कहता हूँ अकेले मत रहो, वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हो। इस वीडियो से रिलेटेड आपके पास कोई भी क्वेश्चन है या ओवरऑल मेरे चैनल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपके पास तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। You most welcome, मैं आपके जरूर जरूर कोशिश करूंगा उसके आंसर देने की। See you soon my next video, stay connected. जय हिंद, वंदे मातरम।